अस्सलाम वालेकुम students, my name is Sadaf and I am going to teach you computer science. और आज हम देखेंगे कि हम अपनी बुक Online with Computers के यूनिट सिक्स का कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं। चलिए लेक्चर की तरफ। जी स्टूडेंट्स, तो पिछले लेक्चर में हमने कुछ Commands के बारे में पढ़ा था जिसमें हमने प्रिंट कमांड पढ़ी थी, आपको याद होगा। जी स्टूडेंट्स, तो आज जो हम कमांड पढ़ने जा रहे हैं वो थोड़ी-थोड़ी प्रिंट कमांड से मिलती जुलती है, लेकिन बस थोड़ा सा डिफरेंस है। अब हम देखेंगे कि हम आज कौन सी कमांड पढ़ने जा रहे हैं। आज है हमारे पास label command. Label command is use to print text और number in the drawing area. Ji students, आपको याद होगा प्रिंट कमांड का भी सेम काम होता था, ऐसे ही है टेक्स्ट और नंबर को प्रिंट करवाना, लेकिन प्रिंट कमांड रिकॉल लिस्ट में प्रिंट करवाती है और Label कमांड क्या करती है, drawing area में प्रिंट करवाती है। ठीक है, जैसे आप लोग ड्राइंग बनाते हैं तो आप उसे Label भी करना होता है आपने, ऐसे ही है ना। तो आप वो जो टेक्स्ट लिखते हैं वो आप अपनी ड्राइंग के उस एरिया में ही लिखते हैं जहां पर आपने ड्राइंग बनाई होती है, ऐसे ही है। तो ये जो Label कमांड है ये भी आपका तकरीबन वैसा ही काम करती है। ठीक है, तो Logo में जब भी आप ड्राइंग बनाएंगे आप उसको Label भी कर सकते हैं। वो हम किस तरह से करते हैं, Label कमांड के ज़रिए। तो स्टूडेंट्स, जैसे प्रिंट कमांड के वर्ड, नंबर और सेंटेंस को लिखने के तीन अलग-अलग तरीके थे, उसी तरह से Label करने के भी तीन अलग-अलग तरीके हैं। आप लोग नंबर, वर्ड या सेंटेंस प्रिंट करवाना चाहते हैं drawing area में तो उसके तीन डिफरेंट तरीके हैं। चलिए देखते हैं कि नंबर हम कैसे प्रिंट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, नंबर को प्रिंट करने के लिए सबसे पहले आप लिखेंगे Label, जो कि है कमांड, एक स्पेस और फिर लिखते हैं एक नंबर। जी स्टूडेंट्स, जिस तरह से हम प्रिंट कमांड में करते थे उसी तरह से Label कमांड का भी सेम तरीका है। और आप क्या लिखते हैं, सबसे पहले आप कमांड लिखते हैं Label, उसके बाद आप देते हैं एक स्पेस और फिर हम लिखते हैं कोई भी नंबर जो कि आप प्रिंट करवाना चाहते हैं। लेकिन आपने ये याद रखना है कि नंबर सिर्फ एक ही प्रिंट होगा, एक से ज़्यादा नंबर प्रिंट नहीं होंगे। ठीक है, एग्जाम्पल देखें।
जी स्टूडेंट्स, ये drawing area में मेरे पास सिर्फ एक टर्टल है और अब मैं कमांड लिखूंगी Label स्पेस और मैंने नंबर दिया है 10। जी स्टूडेंट्स, अब मैं इसे एग्जीक्यूट करूंगी। ओके, आप देख सकते हैं कि जब मैंने इसे एग्जीक्यूट किया तो आपके drawing area में बिल्कुल टर्टल के बिल्कुल साथ ऊपर की तरफ क्या प्रिंट हो गया है, 10 प्रिंट हो गया है। और इस टेक्स्ट की डायरेक्शन क्या है? जी वही डायरेक्शन है जो कि आपके टर्टल की डायरेक्शन है। ठीक है, तो अगर आप अपने टेक्स्ट की डायरेक्शन को चेंज करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आपको अपने टर्टल की डायरेक्शन को चेंज करना होगा। ठीक है, वो हमने बिल्कुल पहले लेक्चर में पढ़ा था जब हमने पढ़ा था कि आप टर्टल को left और right डायरेक्शन दे सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि हमने वर्ड को कैसे प्रिंट करना है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से हम प्रिंट कमांड में वर्ड को प्रिंट करते थे उसी तरह से हम Label भी सेम तरीके से करेंगे। इसका भी हम तरीका देख लेते हैं। टाइप Label, Label क्या है, आपकी कमांड है। अ स्पेस, एक स्पेस देनी है आपने, and inverted commas followed by a word. ठीक है स्टूडेंट्स, तो Label में अगर आप वर्ड प्रिंट करना चाह रहे हैं तो आपने उसका क्या तरीका करना है, सेम तरीका है जो कि हम प्रिंट कमांड में करते थे, सिर्फ हमारी क्या चेंज हो रही है, कमांड का नाम चेंज हो रहा है। ठीक है, Label लिखेंगे सबसे पहले, उसके बाद हम देंगे एक स्पेस और फिर देंगे इन्वर्टेड कोमास और उसके बाद हम अपना डिजायर्ड वर्ड लिखेंगे जो कि हम चाहते हैं कि प्रिंट हो जाए। ठीक है, कोई भी वर्ड दे सकते हैं, जैसे हमने प्रिंट करते हुए बहुत सारी एग्जांपल्स ली थी उसी तरह से हम Label करते हुए भी कोई सा भी वर्ड दे सकते हैं, लेकिन आपने याद रखना है कि आप सिर्फ एक ही वर्ड दे सकते हैं। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो यहाँ मैं टाइप कर रही हूँ Label जो कि है मेरी कमांड, और फिर मैंने दी एक स्पेस और मैंने लिखा है अपना नाम सदफ। ठीक है, और इसे कर दिया हमने एग्जीक्यूट। जी स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि drawing area में मेरा नाम प्रिंट हो गया है। आप लोग भी इसी तरह से अपने नाम प्रिंट कर सकते हैं, कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं, अपना नाम प्रिंट कर सकते हैं, अपनी मदर का नाम प्रिंट कर सकते हैं, या कोई भी वर्ड जो कि आपको पसंद हो आप प्रिंट कर सकते हैं।
जी स्टूडेंट्स, प्रिंट करते हुए हमने देखा था कि हम तीन डिफरेंट तरीकों से वर्ड, नंबर और सेंटेंस को प्रिंट करते हैं, ठीक है? तो अब हम देखने जाएंगे कि सेंटेंस को हमने किस तरीके से प्रिंट करना है। टाइप Label, Label क्या है? Command, a space and write the sentence in the square brackets. Ji students, पिछले लेक्चर में जिस तरह से हमने सेंटेंस को प्रिंट किया था उसी तरह से अब हम सेंटेंस को drawing area में प्रिंट करेंगे, लेकिन फ़र्क क्या होगा? सिर्फ आपकी कमांड का फ़र्क होगा और सेंटेंस को लिखने का तरीका क्या है? बिल्कुल सेम है। सबसे पहले आपने लिखना है Label और फिर हमने देनी है एक स्पेस और फिर हमने अपने सेंटेंस को स्क्वायर ब्रैकेट्स में इनक्लोज कर कर लिख देना है। एग्जाम्पल देखें। जी स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक आपको स्क्रीन नज़र आ रही है जिस पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो चलिए एक सेंटेंस टाइप करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे Label और फिर एक स्पेस देंगे और ये स्क्वायर ब्रैकेट्स में मैं अपना सेंटेंस लिखने लगी हूँ, I am a girl, और ये मैंने एग्जीक्यूट कर दिया। जी स्टूडेंट्स, तो आपने देखा कि जो सेंटेंस हमने इनपुट बॉक्स में लिखा था वो अब drawing area में लिखा जा चुका है और उसकी डायरेक्शन क्या है? जी बिल्कुल वही डायरेक्शन है जो डायरेक्शन है आपके टर्टल की। और आपको अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि अगर आप डायरेक्शन चेंज करना चाहते हैं तो आपको अपने टर्टल की डायरेक्शन पहले चेंज करनी होगी, ठीक है? मैं जानती हूँ स्टूडेंट्स आप लोग Label और प्रिंट वाली कमांड में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, इसीलिए मैंने यहाँ दोनों में डिफरेंस अलग-अलग करके लिख दिया है ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ आ जाए। प्रिंट कमांड क्या करती है? It prints in recall list, ठीक है? और Label कमांड क्या करती है? वो drawing area में प्रिंट करती है, ठीक है? अब इन दोनों का फर्क आपको क्लियर हो गया होगा कि प्रिंट कमांड ने क्या करना है, जो भी आपने टेक्स्ट या नंबर कुछ भी आपने देना है वो उसने रिकॉल लिस्ट में प्रिंट कर देना है। और Label कमांड क्या करेगी, जो भी टेक्स्ट या नंबर आपकी तरफ से दिया गया होगा उसको वो प्रिंट कर देगी drawing area में। मुझे लगता है कि आपको प्रिंट और Label का फर्क और इनके इस्तेमाल करने का तरीका अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं एक छोटा सा नॉलेज टेस्ट। जी स्टूडेंट्स, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, Label command prints in the recall list या फिर इनपुट बॉक्स या फिर drawing area. जी बताएं, Label कहां पर प्रिंट करता है?
Drawing area में। अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि Label command प्रिंट करती है drawing area में। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। To print sentence we enclose it in square brackets, round brackets या फिर कर्ली ब्रैकेट्स। अब आपने मुझे ये बताना है कि हम अपने सेंटेंस को कौन से ब्रैकेट्स में इंक्लोज करते हैं। जी स्टूडेंट्स, आप ऊपर भी देख सकते हैं कि यहाँ हमने लिखा हुआ है कि हम स्क्वायर ब्रैकेट्स में अपने सेंटेंस को इंक्लोज करते हैं। ठीक है, तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन ए। अब हमारे पास है लास्ट क्वेश्चन, देखते हैं कि वो कैसे सॉल्व होगा। जी स्टूडेंट्स, ऊपर आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन लिखा हुआ है कि P R command stands for, P R command किसके लिए स्टैंड करती है? प्राइवेट, प्रिंट या फिर प्रोग्राम। अब ये आपने बताना है कि हमने कौन सी Commands पढ़ी हैं और पी आर कमांड जो थी वो किसके लिए इस्तेमाल होती थी। प्राइवेट तो कोई कमांड ही नहीं है, ऐसा ही है ना। और प्रिंट, प्रिंट की कमांड हमने पढ़ी थी, प्रिंट की कमांड का शॉर्ट फॉर्म क्या था? बिल्कुल पी आर। तो पी आर जो है वो किस लिए इस्तेमाल होता है? प्रिंट के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ने जा रहे हैं अगली दो जो कि बिल्कुल लास्ट Commands हैं हमारी, उनके बारे में। सबसे पहले हमारे पास clear text. Clear text क्या करता है पढ़ लेते हैं। It erases all the commands from the recall list. जी, तो clear text आपका क्या करता है, जितनी भी Commands आपने लिखी हुई होती हैं जो कि आपकी रिकॉल लिस्ट में सेव होती जाती हैं उसको इरेज कर देता है और आपके कमांडर को बिल्कुल खाली कर देता है। एग्जाम्पल देखें जी स्टूडेंट्स, यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने एक स्क्वायर ऑलरेडी बनाया हुआ है और उसकी सारी की सारी Commands रिकॉल लिस्ट में आ गई हैं। ठीक है, अब अगर मैं इसे इरेज करना चाहती हूँ तो मुझे क्या लिखना होगा इनपुट बॉक्स में? बिल्कुल सही गेस किया आपने, CT, CT या फिर clear text अगर मैं लिखती हूँ तो ये सारी की सारी Commands इरेज हो जाती हैं। जी स्टूडेंट्स, आपने देखा जब मैंने CT लिखकर उसको एग्जीक्यूट किया तो जितनी भी Commands मेरे पास थी वो इरेज हो गई, लेकिन जो स्क्वायर मेरे पास ड्राइंग बॉक्स में बना हुआ था वो वहीं का वहीं है।
अब हम चलेंगे अपनी लास्ट कमांड की तरफ, जो कि है Clear screen. Clear screen क्या करती है? It erases the drawing from the drawing area. Clear screen से आपको अंदाजा हो रहा होगा कि ये आपकी स्क्रीन को बिल्कुल क्लियर कर देगी, ठीक है जी बिल्कुल। जो भी आपने ड्राइंग बनाई हुई होगी, अगर आप CS command को लिखकर एग्जीक्यूट करते हैं तो वो सारी की सारी ड्राइंग क्लियर हो जाएगी और आपका drawing area बिल्कुल साफ हो जाएगा, जैसे आपने कोई ड्राइंग की ही नहीं, ठीक है। और इसके अलावा ये कमांड एक और काम करती है कि आपके टर्टल को बिल्कुल इसकी होम पोजीशन पर ले आती है। ये देखिए, and brings the turtle to its home position. Home position के बारे में हमने अपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा था कि होम पोजीशन बिल्कुल सेंट्रल पॉइंट होता है आपके drawing area का और उस पोजीशन में आपके टर्टल की डायरेक्शन होती है अपवर्ड, ठीक है। तो जब आप Clear screen की कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे तो आपका टर्टल बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा और उसकी डायरेक्शन होगी अपवर्ड और आपकी जो भी ड्राइंग्स आपने पहले बनाई होंगी वो सारी की सारी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं जी स्टूडेंट्स। यहाँ है मेरे पास स्क्वायर बना हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हैं। अब अगर मैं इस ड्राइंग को इरेज करना चाहती हूँ तो मुझे लिखना पड़ेगा इनपुट बॉक्स में CS, और जब मैंने CS लिखकर एग्जीक्यूट किया तो आप देख सकते हैं कि आपकी ड्राइंग इरेज हो चुकी है, ठीक है, और आपका टर्टल जो है वो बिल्कुल अपनी सेंटर पोजीशन पर आ चुका है विद डायरेक्शन अपवर्ड। जी स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपको सारी की सारी कमांड बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई होंगी। और अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ है आप लोगों के लिए, वो है रीसेट बटन, ठीक है। यहाँ मैंने लिखा है रीसेट बटन क्या करता है। Reset button from the command buttons does the same task as CS command, ठीक है। तो रीसेट बटन कहाँ होता है सबसे पहले आप मुझे बताएंगे। जी स्टूडेंट्स, हम लोगों ने Commands बटन पढ़े थे बिल्कुल पहले लेक्चर में, याद आया आपको? उन बटन्स में हमने एक बटन देखा था रीसेट बटन, ठीक है। जब आप उस बटन को प्रेस करते हैं तो वो सेम वही काम करेगा जो कि आपकी CS command करती है, यानी कि Clear screen जो काम करती है वही काम आपका रीसेट बटन से भी हो सकता है। तो अगर आप अपनी ड्राइंग को मिटाना चाहते हैं और बिल्कुल अपने टर्टल को सेंट्रल पॉइंट पर लेकर आना चाहते हैं तो आप CS command के बजाय रीसेट बटन को भी क्लिक कर सकते हैं।
जी स्टूडेंट्स, तो आज का लेक्चर यहीं तक था और ये चैप्टर भी आज हमने ख़त्म कर लिया है और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसकी एक्सरसाइज करने वाले हैं। लेकिन आप लोगों ने क्या करना है कि पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज करना है और आज का लेक्चर भी आपने अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करना है, ठीक है, ताकि हम अगले लेक्चर में एक्सरसाइज अच्छे तरीके से कर सकें। तो स्टूडेंट्स अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।